हेलो फ्रेंड्स, पिछले दिनों सब लोगों ने जाना कि बॉलीवुड के स्टार सुशांत सिंह राजपूत ने खुदकुशी कर ली और ये न्यूज़ हम सब के लिए बड़ा शॉकिंग था। शॉकिंग न्यूज़ पे जो है सो सारे लोग दुखी थे और बहुत सारे लोगों का जो है सो लगभग सारे लोगों का सोशल मीडिया पे जो है सो पोस्ट आ रहा था। तो उसी समय मैंने भी कुछ पोस्ट किया था, तो मेरे कुछ स्टूडेंट्स ने मुझसे कहा कि ये जो लोगों की इच्छा है कि ये जीवन में कब क्या हो जाता है, अच्छा बुरा, तो अच्छाई को तो सब लोग जो है सो पहले से इमेजिन करके रखते हैं, उसके बारे में सब जगह बात किया जाता है। लेकिन जब किसी आदमी के साथ कुछ बुरा हो जाता है तो उसके बारे में कहीं कोई पहले से कोई प्लानिंग नहीं होता है, कोई बातचीत नहीं की जाती है, तो उसको कैसे डील किया जाए, इस पर जो है सो चर्चा होनी चाहिए। तो उसी कड़ी की शुरुआत में जो है सो आज का ये जो है सो वीडियो मैं बना रहा हूँ। और सुशांत सिंह राजपूत में ऐसी बात नहीं है कि वो असफल थे, बहुत ही सफल व्यक्ति थे और बहुत जो है सो इंटेलिजेंट व्यक्ति थे। सबको पता है कि इंजीनियरिंग के एंट्रेंस एग्ज़ाम में उनका सेवेंथ रैंक आया था। फिर उनका एस्ट्रोफिजिक्स और बाकी जो साइंस का पार्ट्स है, फिजिक्स वगैरह, उन सबों में, केमिस्ट्री वगैरह में काफ़ी इंटरेस्ट रहता था। अभी भी जो है सो उनके घर पे बहुत सारे फिजिक्स और केमिस्ट्री की किताबें हैं, ऐसा न्यूज़ वगैरह में पता चला। तो फिर ये सुसाइड जो है सो आदमी कर क्यों लेता है? और एक ये तो एग्ज़ाम्पल जो रिसेंट हम लोगों के पास है, उसके अलावे भी आप अक्सर किसी आईएएस का, किसी आईपीएस का या और भी किसी अधिकारी का जो है सो सुसाइड का इंसिडेंट का न्यूज़ आते रहता है। अभी कुछ दिन पहले एक जो है सो टिकटॉक वीडियो की जो स्टार है सिया, उसने सुसाइड कर लिया, ऐसा भी न्यूज़ आया है। तो फिर ये जिनको आम भाषा में हम लोग कहते हैं कि ये व्यक्ति तो सफल व्यक्ति हैं, आम भाषा में सफल व्यक्ति कहने का मतलब कि उनकी एक प्रसिद्धि है, उनका जो है सो एक आय का स्रोत है, अच्छा वो अपने अच्छे फैमिली को जो है सो अच्छे से लीड कर रहे होते हैं, तो फिर उनके ये अचानक से आत्महत्या करने का कारण क्या हो जाता है? तो फेसबुक पर भी मैंने लिखा था कि हम लोग सफलता के बारे में तो अक्सर बात करते हैं, सारे स्कूल कॉलेज इंस्टीट्यूट्स सब सफल होने के तरीके के बारे में डिस्कस कराते हैं। सारे इंस्टीट्यूट्स में आप जाएंगे तो सक्सेसफुल कैंडिडेट्स के फ़ोटो बड़े-बड़े लगे रहते हैं, उन सबों के जो है सो लिखे हुए चिट्ठी जो है सो प्रमोशन के लिए यूज़ करते हैं, हम भी यूज़ करते हैं। बट जो बच्चा परीक्षा में असफल हो जाता है, चाहे वो किसी भी लेवल की परीक्षा हो, हाँ, उसका क्या होता है उसके बारे में कोई नहीं बताता है ना। फिर वो बच्चा जो है सो कांटेक्ट में रहता है, और ये है। तो एक तरह का तो ये असफलता है जो कि विजिबल है, दिखाई देता है, लेकिन एक दूसरे लेवल की भी असफलता है। एक्चुअली उसको असफलता ना कह करके फेसबुक पर ही मेरे एक दोस्त हैं महेश झा, उन्होंने कहा कि ये असफलता नहीं है इसके पीछे कारण, इसके पीछे कारण होता है एक खालीपन। आदमी को उम्मीद होती है जब कि ये काम कंप्लीट हो जाएगा तो जो है सो हम सुखी हो जाएंगे या फिर जो है सो हम खुश हो जाएंगे, उसका एक गोल होता है। लेकिन जब उस गोल को वो प्राप्त कर लेता है, उस लक्ष्य को जब वह प्राप्त कर लेता है, तो वहाँ पर जा कर के उसको पता चलता है कि नहीं, इससे भी जो है सो अंदर का खालीपन भर नहीं रहा है। तो उसके बाद उसका उत्साह या उसके बाद जो उसकी एक उम्मीद होती है वो टूटने लगती है। तो ये जो खालीपन है, इस खालीपन को जब तक ख़त्म ना किया जाएगा, ख़त्म ना करे कोई आदमी, तब तक जो है सो उसमें बेचैनी रहेगी। और यही बेचैनी आदमी को इस जो है सो सुसाइड जैसे स्टेप को लेने के लिए जो है सो प्रेरित कर देता है। लोग उसमें जो है सो सोचते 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 जो है सो ऐसा कदम उठा लेते हैं। तो इसका जहाँ तक आ, मुझे लगता है कि अगर किसी तरह की भी समस्या हो, किसी तरह की समस्या हो तो आप स्पीक टू someone, किसी आदमी से बात करें। सोशल मीडिया इतना बड़ा है कि इस पे जो है सो आपको अपने किसी भी दोस्त को सर्च करते हैं मिल जाता है। लोगों के दो दो तीन तीन चार चार पाँच पाँच हज़ार फ्रेंड्स होते हैं, बट स्पीक टू someone के लिए आपको कोई नहीं मिलता है। तो फिर उतने बड़े फ्रेंड लिस्ट का क्या फ़ायदा। आप कुछ ऐसे क्लोज़ फ्रेंड्स को बना करके रखें जो आपकी बातों को सुनने के लिए कभी भी तैयार रहे। फैमिली मेम्बर्स में से किसी को ढूंढें, अपने परिवार में जो आपके करीबी हैं उनको जो है सो अपनी सारी बातें बताएं। कई बार क्या होता है कि हम लोग एक समस्या के पीछे अपने ही दिमाग से सोचते रहते हैं, अपने ही दिमाग से सोचते रहते हैं और हर आदमी ना एक मोनोटॉक होते रहता है, हर आदमी के साथ एक मोनोटॉक होते रहता है। जब भी आप खाली बैठेंगे तो आप खुद ही से प्रश्न पूछते हैं और खुद ही उसका जवाब देते हैं, खुद ही से प्रश्न पूछते हैं, खुद ही जवाब देते हैं। ऐसा एक आदमी के साथ नहीं, सबके साथ होता है। तो उस समय थोड़े सावधान हो जाएं कि आपके जो प्रश्न हैं वो कैसे हैं और उसके जो जवाब हैं वो कैसे हैं, पॉजिटिव हैं या निगेटिव हैं। तो अगर जवाब पॉजिटिव हो रहे हैं इसका मतलब है कि अच्छी बात है, ठीक है। कभी-कभी जब हम लोगों के दिमाग में कोई प्लान होता है सक्सेस का तो फिर सवाल जवाब में पॉजिटिव आंसर्स मिलते हैं। लेकिन अगर हम लोगों को किसी चीज़ को करने में डाउट होता है तो फिर नेगेटिव जवाब आते रहते हैं। तो वो जो खुद से मोनोटॉक लोग करते हैं वही आपको जो है सो परेशान कर देता है। तो उस मोनोटॉक को स्टॉप करें, खुद से बात करना बंद करें, किसी दूसरे से बात करें, वो कोई भी हो सकता है।
इतनी बड़ी दुनिया है, कोई भी आदमी आपको मिल जाएगा, आप उस पर जो है सो ध्यान दें और उस आदमी से बात करें। तो उसमें बात करने में दिक्कत क्या होती है कि लोग दो तरह के होते हैं। एक तो अंतर्मुखी अंतर्मुखी होते हैं, जिनको कहते हैं इंट्रोवर्ट, जो अपनी बातों को जल्दी सबके सामने नहीं खुल खोल के कह पाते हैं, वो ओपन अप होने में उनको सबके सामने थोड़ा सा जो है सो दिक्कत लगता है। और कुछ लोग होते हैं जो एक्सट्रोवर्ट होते हैं, वो सबके सामने ओपन होते हैं। तो ये इंट्रोवर्ट और एक्सट्रोवर्ट कोई भी आदमी हो, लेकिन ये जो मानसिक समस्या है, सोचने वाली बात या फिर हम किससे कहें, ये सबके साथ हो सकती है और इंट्रोवर्ट लोगों के साथ थोड़ी ज़्यादा होती है। तो सबसे पहला तो ज़रूरत ये होगा कि आप जीवन में ऐसे दोस्त ज़रूर बनाएं, ऐसे रिश्तों को ज़रूर बनाएं जो कम से कम आपकी बात को सुन सके। और उसमें ये जो है सो लाइफ में आपका ये पहला जो है सो स्टेप होना चाहिए। और इस स्टेप के बाद आपका बहुत सारा समस्या है जिसको आप डिस्कस करेंगे तो ही सॉल्व हो जाता है। दूसरी सबसे बड़ी बात क्या है कि time has solution for every problem. हर एक प्रॉब्लम का सॉल्यूशन टाइम के पास होता है। तो कुछ चीज़ों को तो आप टाइम पर छोड़ दीजिए और पूरे भरोसे के साथ छोड़ दीजिए, उस पर कोई डाउट मत रखिए कि ये सॉल्व नहीं होगा। अगर सॉल्व नहीं होगा ऐसा आपको कंफर्म पता है तो भी चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपको पता ही है कि ये सॉल्व नहीं होगा, तो जब आप कंफर्म जानते हैं कि ये सॉल्व नहीं होगा तो फिर चिंतित क्यों हो रहे हैं? और अगर आपको लगता है कि ये सॉल्व हो जाएगा तो भी चिंता करने का कोई कारण नहीं है। तो अपने थॉट्स को ना पॉजिटिव डायरेक्शन में रखेंगे हमेशा आप, तो ही जो है सो आपका जीवन ज़्यादा अच्छे से बीतेगा। और ये वाला जो वीडियो है इस पे आपके कमेंट्स का मुझे इंतज़ार रहेगा, इस पर आप ज़रूर से कमेंट करें और क्या प्रश्न होगा आपका उसके हिसाब से जो है सो इस कड़ी का अगला वीडियो का जो है सो टॉपिक डिसाइड हो जाएगा। और ये जो है सो मेरा जो चैनल है जिसमें मैं केमिस्ट्री भी अपलोड करता हूँ, उसी में अपलोड कर रहा हूँ, तो केमिस्ट्री वाले जो स्टूडेंट्स हैं उनके पास भी नोटिफिकेशन जाएगा। तो मेरा टारगेट ऑडियंस मेरा स्टूडेंट ही होता है, वैसे ये आम जनता के लिए किसी के लिए भी हो सकता है। तो आप अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर भी करें और पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और क्या जो है सो प्रॉब्लम है जिसको कि आप चाहते हैं कि डिस्कस करें तो उसको कमेंट में जा कर के आप लिखेंगे। Thank you.